जानवरों को हमारा अच्छा दोस्त माना जाता है डॉक्स इस लिस्ट में सबसे उपर है और इसके अलावा ये यकीन करना अक्सर मुश्किल होता है कि कुटे के रूप में इस तरह के चतुर और दयालू पालतू जानवर कैसे किसी के अंगों को काट सकते हैं अच्छा लिए आज हम बात करते हैं 10 सबसे खतरनाक नसल के कुटों के बारे में पर दोस्तों अब शुरू करने से पहले हमारे चानल से लेटिस्ट अपडेट पाने के लिए हमारी चानल आसकाई गुरू को सबस्राइब करना ना भूले हमारे लिस्ट के टॉपर से मिले जिसे कॉर्केशियन अफचार का के नाम से भी जाना जाता है ये कुटब बहुत बड़ा हो सकता है और ये 50 किलो या 110 पाउंट का होता है वजन में इसकी लाइफ स्पैन है 10 से 12 साल ये रॉशियन और यॉरिपरिन कंट्रीज में पाया चाते हैं इनका प्रयोग गाट डॉक्स के लिए होता है पहारी इलाकों में अमेरिकन बेंड डॉज ये मजबूत कुटा एक अमेरिकन पिटबूल टेरियर और एक नेपोलिटन मेस्टिफ के बीच के एक क्रॉस ब्रीड है अपने मस्कुलर रूप के बावचूत कुट्टे को मूल रूप से लडाने के लिए क्रॉस ब्रीड नहीं किया गया था ये डॉग अकसर शिकारियों से खुद को रक्षा करने के लिए और ट्रेस से इसको पकड़ने में यूज के जाते हैं बोईर बोईल बहुत ही वफादार होते हैं और अपने परिवारों के लिए बहुत प्रोटेक्टिव होते है गुल डॉग गुल डॉग जिसे पाकिस्तानी बुल डॉग के नाम से भी जाना जाता है गुल टेरियर और बुली डॉग के बीच का क्रोस ब्रीड है बेहादी मजबूत और शक्तिशाली डॉग को स्पेशली एक फाइटिंग डॉग के रूप में ब्रीड किया गया था और इसे बहुत ही अग्रेसिव और अनकंट्रोलिबल माना जाता है अमेरिकन बुल डॉग अमेरिकन बुल डॉग एक मस्कुलर और हेवी डॉग है यह अपने शांत और फ्रेंली बिहेवियर के लिए जाने जाते है इस ब्रीड को एक काम करवाने वाले डॉग के रूप में पाला गया था जो जंगली सोर और केटरल्स को पकड़ सकता था और उन्हें मार कर अपने मालिक के प्रॉपर्टी के रखवाली कर सकता था ग्रेट डेन ये डॉग जर्मन मेस्टिफ या दैनिश हाउंट के रूप में भी जाना जाता है घरेलो कुत्ते ये ब्रीड अपने बड़े और हैवी साइज के लिए फेमस है ये ब्रीड डुनिया में सबसे लंबे 44 इंच का रेकॉर्ड रखते है और मूल रूप इसे जर्मनी में वाइल्ड बेर और हिरन के शिकार करने के लिए पाला गया था फिला ब्रेसिलेरियो फिला ब्रेसिलेरियो को ब्रेजिलियन मेस्टिफ के नाम से भी जाना जाता है जो ब्रेजिल का एक हेवी डॉग है इसमें बहुत अच्छे tracking abilities है लेकिन ये एक dangerous और aggressive dog भी है अपने heavy size, nature और aggression की qualities के कारण Brazilian Mastiff को बहुत सारे countries में bind कर दिया गया है Wolf Hybrid जैसा के इसका नाम है Wolf Hybrid जिसे wolf dog भी कहा जाता है एक कुट्टे और एक भीडिये के बीच का एक cross breed है Wolf dog hybrid genetical traits दिखाता है जिसके वज़े से उसके behavior में दुनों wolf और dog के लक्षन दिखाए देते हैं ये दिखने में भी काफी कुंखार लगते है Northern countries में sledges कीचने के लिए और उनकी तेज कीचने की qualities के लिए इस dog को जाना जाता है ये sledge dog racing और adventure trekking के लिए भी उप्योग किये जाते है हाला कि ये अपने मजबूत hunting के कारण चोटे ज़ानवरों के लिए खतरनाक हो सकते है और अगर ये board हो गए तो बहुत ही dangerous होते है German Shepherd Germany से originated dog की एक breed German Shepherd का weight 70-100 pounds तक हो सकता है Intelligent, Confident, Alert और नीदर होने के कारण Police उन्हें अपके K9 units के लिए उप्योग करते है हाला कि Shepherd के साथ साउधनी से बरती जाने चाहिए क्योंकि ये अपने family के प्रदिश सुरक्षित हो सकते है और यदि उनका सही डंग से maintenance नहीं किया गया तो ये attack करना शुरू कर देते है तो दोस्तो ये थे वॉल के सबसे dangerous dog breed के बारे में कुछ जानकारी है अगर इससे जूड़ी आपके पास और भी कुछ जानकारी है तो हमें comment section में जरूर बताए और अगर आपको ये हमारा वीडियो पसंद आ होगा तो इसे like, share and comment जरूर करें तो अगले वीडियो तक के लिए अलवेजा दोस्तो धन्यवाद